Hey guys, welcome to my channel teachestolearn. जैसा कि आपको पता है, हमने सीरीज स्टार्ट करी है class8th के NCERT science की। इससे पहले class7th की फुल ncert कवर हो चुकी है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से देख सकते हैं। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class8th की साइंस का न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम क्या है, conservationofplants and animals. इससे पहले के चैप्टर इस चैनल पे अपलोड हो चुके हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। So let's start. यहाँ पे इन्होंने बोला है, हमने जब class7th का कवर किया था तो हमने देखा था कि कैसे पहेली और बूझो प्रोफेसर अहमद और तीबू के साथ फॉरेस्ट को विजिट करने गए हैं और इनके साथ और भी बाकी बच्चे थे। और ये अब अपना अब वापस तो आ गए थे, हमने देखा था लास्ट में वो कैसे वापस भी आ गए थे अपने स्कूल। और जब ये स्कूल आए तो ये अपना एक्सपीरियंस अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करना चाहते थे। ये तो गए थे जंगल में और कुछ और बच्चे थे जो उसी क्लास के कहाँ गए थे, वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते थे, जो भरतपुर सेंचुरी गए हुए थे। मतलब इस तरह अलग-अलग बच्चे जैसे ट्रिप वगैरह पे जाते हैं, वैसे उनकी क्लास के भी कुछ बच्चे फॉरेस्ट में गए थे घूमने, कुछ भरतपुर सेंचुरी गए थे, कुछ काजीरंगा नेशनल पार्क गए थे, कुछ जो Lokchao wildlife sanctuary, Great Nicobar biosphere reserve या फिर टायो टाइगर रिजर्व, ऐसी अलग-अलग जगहों पे बहुत सारे बच्चे गए थे और वो सभी अपना एक्सपीरियंस अब अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करना चाहते हैं। अब यहाँ पे हमसे पहेली पूछ रही है कि ये जो यहाँ पे सब चीज़ें हैं, नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं या फिर जो बायोस्फीयर रिजर्व है, इन सबको आखिर बनाने का पर्पस क्या है। तो जो इसका क्वेश्चन है, इसको हम नेक्स्ट जैसे जैसे हम इस चैप्टर को पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हमें ये चीज़ें समझ आती जाएंगी कि क्यों हम नेशनल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर बायोस्फीयर रिजर्व बनाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर पाने के लिए वीडियो में जुड़े रहें, एंड तक जुड़े रहें, इस सीरीज़ को पूरा कंप्लीट देखें, तब आपका ये चैप्टर पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा फर्स्ट टॉपिक क्या है, deforestation एंड इट्स Cause. अब फॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है कि पेड़ लगाना। अब इसके आगे डी लग गया है, मतलब कि नेगेटिव वर्ड है कि फॉरेस्ट को काटने की बात करी गई है यहाँ पे, कि जब फॉरेस्ट को हम लगातार काटते रहते हैं तो फिर वो और उसके कारण, फॉरेस्ट को काटने से, जंगलों को काटने से क्या होता है और उसके कारण क्या है, ये हम देखते हैं। एक ग्रेट वैरायटी ऑफ, बहुत तरह की वैरायटी प्लांट्स की और एनिमल्स की अर्थ पे एग्जिस्ट करती है। और ये क्या है, एक इसेंशियल कंपोनेंट है, मतलब ये बहुत ज़रूरी है मैनकाइंड की, हमारे इंसानों के या फिर ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल के लिए।
Today a major threat और to survival of these organism, मतलब कि आजकल एक बहुत बड़ा खतरा बना हुआ है Deforestation, जिससे कि Deforestation एक बहुत बड़ा खतरा है सर्वाइवल ऑफ ऑर्गेनिजम्स के लिए। मतलब कि हमारे जिन जीवन के लिए अगर हम Deforestation लगातार करते रहेंगे तो हमारा जो सर्वाइवल है वो खतरे में आ सकता है। We know that, हमें पता है कि Deforestation का मतलब क्या है, फॉरेस्ट को क्लियर करना और जो पेड़ हमने काटे हैं, जहाँ जिस जगह पहले पेड़ थे उसको हमने काट के उस जगह को किसी और पर्पस के लिए यूज़ करना। जैसे कि अब पहले यहाँ पे पेड़ लगते थे पर अब इस जगह को किस लिए यूज़ कर रहे हैं, कल्टीवेशन के लिए, खेती बाड़ी के लिए, हाउस बनाने के लिए या फिर फैक्ट्रीज बनाने के लिए। इस जगह की ये जो पेड़ काटे इसकी लकड़ियों को यूज़ किया जा रहा है फर्नीचर बनाने के लिए या फिर एज अ फ्यूल, मतलब कि जलाने के लिए। और सम नेचुरल, ये तो हो गया कि वो हमने किया, और कुछ खुद नेचुरली ही Deforestation हो जाता है, जैसे कि फॉरेस्ट में फायर लग जाना या फिर सूखा पड़ जाना और सूखे के कारण पेड़ों का सूख जाना। तो ये है जो नेचुरली Deforestation हो जाती है, मतलब कि पेड़ ख़त्म हो जाते हैं, यहाँ पे वो बताया हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे इन्होंने हमें एक एक्टिविटी दी है जिसमें इन्होंने कहा है कि आप और Cause ऐड करिए Deforestation के और एक लिस्ट बनाइए और क्लासीफाई करिए कि उसमें से कौन से नेचुरल Cause है और कौन से मैन मेड। जैसे कि यहाँ पे जो दिए गए हैं थ्री पॉइंट्स, ये सब क्या है, मैन मेड है, ये सब मैन करते हैं पर्पसफुली फॉरेस्ट को क्लीन करने के लिए। और फॉरेस्ट में आग लग जाना, बहुत धूप के कारण सूखा पड़ जाना, ये सब नेचुरली है। तो इस तरह आप भी और लिस्ट बनाइए। सेकंड टॉपिक क्या है, कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ Deforestation, कि ये जब Deforestation हो रही है, पेड़ों को हम काट रहे हैं तो इसके प्रभाव क्या पड़ेंगे। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो पहेली और बूझो वो रिकॉल कर रहे हैं, याद कर रहे हैं Deforestation के कॉन्सिक्वेंसेस को। उन्हें याद आया कि अगर हम पेड़ काट देंगे तो हमें पता है अगर हम पेड़ काट देंगे, पेड़ काटने से होगा क्या, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा। पहले जो पेड़ थे हमें पता है पेड़ क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेते हैं जब भी वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और ऑक्सीजन को बाहर छोड़ते हैं। अगर पेड़ ही नहीं रहेंगे तो फिर ये जो कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर सोखने के लिए भी कोई नहीं रहेगा और कार्बन डाइऑक्साइड को कोई सोखने के लिए नहीं रहेगा तो पॉल्यूशन लेवल बढ़ेगा, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा। और वही उन्होंने बोला है कि कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगी, क्योंकि अब इस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को कोई भी अपने अंदर ऑब्जर्व नहीं कर रहा है, तो टेम्परेचर, पॉल्यूशन और कार्बन डाइऑक्साइड ये तीनों चीज़ें ही बढ़ जाएंगी Deforestation के कारण, पेड़ काटने से। Ground water, ground water level also get lower, जो ग्राउंड वाटर का लेवल है वो भी लोअर हो जाएगा। They know the Deforestation, अब हमें पता है कि जो Deforestation है उससे नेचर का बैलेंस भी बिगड़ेगा, क्योंकि हमें पता है जो पेड़ होते हैं उन्हें कौन खाता है, गोट खाता है। जैसे ये ना फूड चेन की बात करी गई है कि अगर पेड़ नहीं रहेगा तो गोट मरने लगेंगी, और गोट नहीं रहेंगे तो इसके आगे जो इन्हें खाते हैं लायन मरने लगेंगे। तो फिर ये सब क्या है, एक जो बैलेंस है नेचर का, Deforestation उसको भी बहुत बुरी तरह ही प्रभावित करती है। ये सारी चीज़ें हम सेवन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है इन सभी चीज़ों को। और उन्होंने उनको उनको ये भी बताया गया प्रोफेसर अहमद के द्वारा कि अगर हम ट्रीज़ को लगातार काटते रहेंगे तो फिर जो बारिश होती है और जो सॉइल की फर्टिलिटी है, इन सब के ऊपर भी ये सारी चीज़ें भी कम हो जाएंगी। मतलब कि बारिश होना भी कम हो जाएगी और जो सॉइल फर्टाइल होती है, मतलब कि जो उसकी उपजाऊ शक्ति है वो भी कम हो जाएगी। अब हम देखते हैं कैसे जो अगर हम पेड़ को काटेंगे तो रेनफॉल पे असर पड़ेगा, क्योंकि हमें पता है जो पेड़ होते हैं क्या होते हैं, पेड़ की जो पत्तियां होती हैं वो क्या करती हैं, इवेपोरेशन करती हैं, और इवेपोरेशन के कारण ही ऊपर जाके बादल बनते हैं और बादल से ही क्या होती है, बारिश होती है। अगर पेड़ ही नहीं रहेंगे तो इवेपोरेशन कैसे होगी और फिर बारिश कैसे होगी। मतलब कि इसीलिए कहा जाता है हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए ताकि बारिश हो और बारिश पे कोई फ़र्क ना पड़े। जिस एरिया में ज़्यादा पेड़ होते हैं वहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है। सेवन्थ क्लास में हमने देखा था। तो ये तो हो गया कि अगर हम पेड़ों को काटते रहेंगे तो रेनफॉल कम हो जाएगी। सेकंड है कि फर्टिलिटी ऑफ सॉइल भी कम हो जाएगी, क्योंकि हमें पता है जो पेड़ होते हैं उनके पत्तियां क्या होती हैं, नीचे ज़मीन पे गिरती हैं, और नीचे ज़मीन पे गिरने के कारण जो सेवन्थ क्लास में हमने देखा था कैसे वो ह्यूमस बन जाती है, मतलब कि ये खाद का काम करती है मिट्टी के लिए। सारी मिट्टी के ऊपर अगर पत्तियाँ गिरी रहेंगी तो फिर ये क्या है, डिकम्पोज हो के सॉइल को फर्टाइल बनाती हैं। इस तरह जो पेड़ हैं वो सॉइल के फर्टाइल भी बनाने का काम करते हैं। अगर पेड़ ही नहीं रहेंगे तो उनकी लीव्स कैसे गिरेंगी और कैसे वो फिर सॉइल को फर्टाइल कराएंगे। वही उन्होंने बोला है कि अगर हम ट्रीज़ को लगातार काटते रहेंगे तो रेनफॉल और सॉइल की फर्टिलिटी दोनों ही कम हो जाएगी। यहाँ पे इसने बोला है, बूझो ने क्वेश्चन किया है, how does the deforestation reduce rainfall and on the one hand and leads to flood on the other. अब यहाँ पे ये तो रेनफॉल का मैंने बता ही दिया कैसे ये रेनफॉल को कम करता है, क्योंकि ये इवेपोरेशन करता है, बादल नहीं बनेंगे तो बारिश नहीं होगी, ठीक है। और साथ ही साथ ये दूसरी तरफ पूछ रहा है कि जो flood है वो कैसे आता है। इसका क्वेश्चन इसी में ही हम नेक्स्ट अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, फिर आपको पता चलेगा कि इससे बाढ़ कैसे आती है। नेक्स्ट इन्होंने बोला है कि हाँ, वही इन्होंने आगे भी बोल दिया कि अगर हम लगातार पेड़ काटते रहेंगे तो बाढ़ भी आ सकता है और सूखा भी हो सकता है। तो ये तो दोनों अलग बात है कि बाढ़ भी कैसे आ सकती है और सूखा भी कैसे पड़ सकता है। तो ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट अभी इसी के बारे में स्टडी करेंगे।
इसके बाद इन्होंने बोला है याद करिए कि जो जो ये मैं आपको पहले ही समझा चुकी हूँ कि जो प्लांट है क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं फोटोसिंथेसिस में, और अगर कार जो ट्रीज़ हैं वही कम रहेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड वो कम ले पाएंगे, और अगर कार्बन डाइऑक्साइड वो कम ले पाएंगे तो इससे कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगी और इससे ग्लोबल वार्मिंग होगी। क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, क्योंकि ये क्या है, अर्थ का एटमॉस्फेयर है, यहाँ से सन से जो रेज आ रही हैं, सन से जो रेज आती हैं उसको रिफ्लेक्ट करती है अर्थ, और अर्थ जब उसे रिफ्लेक्ट करेगी, जो रेज को रिफ्लेक्ट करेगी, हीट रेज को, अब यहाँ पे अर्थ के एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है, तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है ये इसी हीट रेज को ट्रैप कर लेगा, जिसके कारण अर्थ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। और ये कार्बन डाइऑक्साइड कैसे आई, क्योंकि ट्रीज़ नहीं है, अगर ट्रीज़ होते तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व कर लेते और फिर ये हीट रेज को ट्रैप करती ही नहीं और हमारा अर्थ का टेम्परेचर गर्म होता ही नहीं। पर ऐसा नहीं, अगर पेड़ कम होंगे तो फिर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी, जिसके कारण ये जो हीट रेज सन से आ रही है उसको ये ट्रैप कर लेता है और अर्थ का एटमॉस्फेयर गर्म कर देता है, जिससे क्या हो जाती है, ग्लोबल वार्मिंग। और द इंक्रीज इन टेम्परेचर, अगर अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वाटर साइकिल भी इफ़ेक्ट होगा और इससे रेनफॉल कम होगी, क्योंकि अर्थ का टेम्परेचर बढ़ गया है तो बहुत ज़्यादा ही क्या हो जाएगा, बस इवेपोरेशन होती रहेगी और रेनफॉल में भी कम, रेनफॉल कम होगी। तो इसी से, इसी के कारण क्या पड़ जाता है, सूखा पड़ जाता है। तो सूखे का पता चल गया ना कि पेड़ है, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो ये जो पेड़ होगा इसका सारा पानी सूख जाएगा, बहुत जल्दी ये सूख हो जाए, सूख जाएगा। और सूखने के कारण जो जगह जगह पे नदियाँ हैं, नाले हैं, सब नदियाँ जगह हो गए, नहरें हो गए, उन सभी का पानी बहुत ज़्यादा इवेपोरेट हो जाएगा, सूख जाएगा, जिसके कारण सूखा पड़ सकता है। तो यहाँ पे पता चल गया कि कैसे पेड़ के काटने से सूखा पड़ सकता है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, desertification क्या होता है। Deforestation क्या है, मेजर Cause है जिसके कारण सॉइल की प्रॉपर्टी चेंज होती है। ये हमने देखा क्योंकि जो पत्तियां गिरती हैं तो सॉइल को फर्टाइल बनाती हैं, पर अगर Deforestation होगी तो सॉइल की प्रॉपर्टी भी चेंज होगी, जैसे कि फिजिकल प्रॉपर्टी सॉइल की इफ़ेक्ट होती है बाय प्लांटेशन एंड वेजिटेशन। अगर कम ट्रीज़ रहेंगे तो ज़्यादा सॉइल इरोजन होगा। सॉइल इरोजन का मतलब क्या है, ये हमने पढ़ा है सेवन्थ क्लास में। सॉइल इरोजन का मतलब होता है जैसे ये सॉइल है, इसकी ये जो टॉप लेयर है यही तो फर्टाइल होती है और ये बह के चली जाए कहीं और बारिश के कारण। Removal of top layer of soil expose the lower hard and rocky layer, मतलब कि अब अगर ये इसके ऊपर की लेयर रिमूव हो गई है तो सिर्फ ये नीचे की लेयर ही रह जाएगी। जो लेयर कैसी है, हार्ड है और रॉकी है, मतलब कि उसके नीचे वाली लेयर पे क्या प्रेजेंट है, पत्थर वगैरह प्रेजेंट है और ऊपर की टॉप लेयर रिमूव हो गई है और नीचे की लेयर आ गई है। इसे ही क्या कहा जाता है, सॉइल इरोजन कहा जाता है। ये जो नीचे की लेयर होती है जो हार्ड है और रॉकी है, ये लेस ह्यूमस होती है और लेस फर्टाइल होती है, मतलब कि ये ज़्यादा फर्टाइल नहीं होती है। सॉइल की सिर्फ ऊपर वाली लेयर ही फर्टाइल होती है, ये जो नीचे वाली लेयर है वो लेस ह्यूमस और लेस फर्टाइल होती है। Gradually the fertile land gets converted into desert और इसे ही क्या कहा जाता है, desertification. इसे याद कैसे रखना है, कन्वर्ट किस में हो रहा है, डेजर्ट में, क्योंकि ऊपर की लेयर तो चली गई और उसी पे चीज़ें उग सकती थी। अब अगर चीज़ उगेगी नहीं तो ये कैसे हो जाएगा, बिल्कुल रेगिस्तान की तरह हो जाएगा। जैसे रेगिस्तान में आप देखते हैं कुछ भी नहीं उगा रहता, तो फिर वो डेजर्ट की तरह बदल गया, तो उसे ही क्या कहा गया है, desertification, मतलब कि वो डेजर्ट में बदल गया है। जब उसकी टॉप लेयर सॉइल की सॉइल इरोजन हो गई है, उसकी टॉप लेयर रिमूव हो गई है और जो उसकी नीचे की लेयर है वो लेस फर्टाइल है, और जब फर्टाइल लैंड कन्वर्ट होगी डेजर्ट में तो उसे ही क्या कहा गया है, desertification. अब हमने देख लिया सूखे का और desertification का, और मैंने आपसे कहा था अभी रेनफॉल का देख लिया। अब हम देखते हैं कैसे बाढ़ आती है अगर हम पेड़ों को काटते हैं तो। यहाँ पे इन्होंने बोला है जो अगर Deforestation होगी तो सॉइल जो होल्ड करता है वाटर, क्योंकि हमें पता है जो पेड़ है, अगर पेड़ रहते हैं तो ये क्या है, सॉइल के अंदर है, तो सॉइल के अंदर अगर पेड़, अगर ज़्यादा पेड़ प्रेजेंट है तो पेड़ की जो जड़ें होती है वो क्या करती हैं, सॉइल को decrease the water holding capacity in the soil. जिसकी सॉइल की जड़ें हैं, सॉरी जो इस प्लांट की जड़ें हैं ये सॉइल को भी होल्ड करके रखती हैं और साथ ही साथ वाटर को भी होल्ड करके रखती है जो ज़मीन के अंदर प्रेजेंट है। The movement of water from the soil surface into the ground infiltrate is reduced. अब यहाँ पे इन्होंने बोला क्या हुआ है, क्योंकि अगर पेड़ रहते हैं तो पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो क्या करती हैं, सॉइल में जो वाटर प्रेजेंट होता है उसको होल्ड करके रखते हैं। पर अगर Deforestation होगी, पेड़ों को हम काटेंगे तो जो सॉइल की वाटर को होल्ड करने की कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी, और साथ ही साथ जो सॉइल होता है, जो सॉइल में ना ऐसे छोटे-छोटे छेद बने रहते हैं, और अगर Deforestation होगी तो जो ये सॉइल में ये जो छोटे-छोटे छेद होंगे, उस जो वाटर की मूवमेंट है from soil surface into the ground, अगर पेड़ नहीं रहेंगे तो जैसे जब बारिश होती है तो जो वाटर होता है यहाँ से इनके छोटे-छोटे छेद से मूव करके ग्राउंड पे, मतलब कि बिल्कुल ज़मीन के अंदर चला जाता है पानी। पर Deforestation के कारण ये जो इन इनफिल्ट्रेट रेट है वो कम हो जाएगा। तो अगर पानी ज़मीन के अंदर, ग्राउंड के अंदर नहीं जा पाएगा तो फिर इससे क्या होगा, पानी सारा सरफेस पे रहेगा और बाढ़ आने का खतरा भी बढ़ सकता है। तो यहाँ से हमें कैसे पता चला कि बाढ़ कैसे आती है, कि जो मूवमेंट है वाटर की सॉइल सरफेस से ग्राउंड में नहीं जा रही है तो इससे बाढ़ आ सकती है। और सूखा कब पड़ सकता है, क्योंकि जब ग्लोबल वार्मिंग के कारण अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है तो उससे सूखा पड़ सकता है। I hope ये दोनों चीज़ें अब आपको क्लियर होंगी। The other property of soil, अब Deforestation से सॉइल की और भी प्रॉपर्टीज़ इफ़ेक्ट करती हैं, जैसे इसकी सॉइल के न्यूट्रिएंट्स कॉन्टैक्ट्स, उसकी जो टेक्सचर होता है वो बदल जाता है। ये जो सारी चीज़ें हैं ये सब Deforestation के कारण बदल जाती हैं सॉइल की। हमने Class 7th में ला-, पढ़ा था, एक एक्टिविटी करी थी कि हमें फॉरेस्ट से कौन-कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं। क्या हमने देखा था, फॉरेस्ट से हमें मेडिसिन्स मिलती हैं, गम मिलता है और साथ ही साथ और जो चीज़ें मिलती हैं उन सारी चीज़ों का आप एक लिस्ट बनाइए और देखिए कि क्या अब हमें इन सभी में से किसी चीज़ का, uh, will we face shortage of these products if we continue cutting trees. अब और हमें क्या मिलता था, इससे फर्नीचर मिलता था। उन्होंने बोला है कि अब इस चीज़ का लिस्ट बनाइए और थोड़ा ध्यान से देखिए क्या अगर हम लगातार ट्रीज़ को काटते रहेंगे तो क्या इनमें से हमें किसी भी जो और भी चीज़ें थी और ये जो चीज़ें हैं क्या इनकी हमें शॉर्टेज फील होगी, मतलब इनकी हमें कमी महसूस होगी। तो ये चीज़ आपके लिए, आपने इसकी लिस्ट बना के देखना है और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना भी है। नेक्स्ट यहाँ पे एक्टिविटी 5.2 दी गई है। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि एनिमल्स की लाइफ Deforestation से भी इफ़ेक्ट होती है, कैसे? तो हाँ, हमें पता है इफ़ेक्ट तो होगी, क्योंकि जो एनिमल्स हैं उनका तो घर ही होता है, उनका तो घर ही है फॉरेस्ट। अगर हम फॉरेस्ट को काट देंगे तो उनका जो घर है, उनके रहने की जगह है, वो सब गायब हो जाएंगे। जैसे हमारा घर है, अगर हमें रहने के लिए जगह नहीं मिलेगी तो हमारी लाइफ इफ़ेक्ट होगी, वैसे ही एनिमल्स की लाइफ भी इफ़ेक्ट होती है Deforestation से। तो ये था आज का टॉपिक, जिसमें हमने दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस किए, Deforestation के Cause और उसके कॉन्सिक्वेंसेस। I hope ये दोनों टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे के टॉपिक डिस्कस करेंगे। इस सीरीज़ से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको साथ ही साथ मिल जाए। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जो मैंने क्वेश्चन पूछा है इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Thanks for watching.